Hello friends, welcome to crazy GK trick. तो आइए daily current affairs की इस सीरीज में आगे बढ़ते हैं और आज के सेशन में हम 30 दिसंबर के सभी Current Affairs को डिटेल में समझ लेते हैं। वीडियो में एंड तक बने रहिएगा क्योंकि वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके लिए होने वाला है। सभी क्वेश्चन आपके लिए एग्जाम रिलीवेंट है यहाँ पर, तो आप एंड तक देखिएगा। और अगर आपको daily current affair की पीडीएफ चाहिए तो आप crazy GkTrick के टेलीग्राम चैनल से या फिर crazy GkTrick के एप्लीकेशन पर जाकर free of cost daily current affair की पीडीएफ को कलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए, आज शाम को पाँच बजे, मतलब सैटरडे शाम को पाँच बजे आपके लिए जनवरी से लेकर दिसंबर 2023 तक के करंट अफेयर की महामैराथन क्लास आने वाली है। तो जितने भी स्टूडेंट हैं जो कि daily current affair में रोज़ रहते हैं, रोज़ daily current affair को देखते हैं, वो शाम को पाँच बजे लाइव रहिएगा। आपके लिए पाँच घंटे की एक महामैराथन क्लास आने वाली है। अगर आपने ये फ्रेंड्स एंड तक इस वीडियो को देख लिया, इस महामैराथन क्लास को देख लिया, तो आपके आने वाली किसी भी एग्जाम में करंट अफेयर के कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होंगे। बहुत ही डिटेल में एक एक क्वेश्चन की बहुत ही डिटेलिंग में हम गए हैं और हमने वहां पर ऑलमोस्ट एक हज़ार से लेकर पंद्रह सौ एम सी क्यूज़ कवर करने की कोशिश की है। फैक्ट वाइज काफ़ी सारी चीज़ें आपको वहां पर मिलेगी, करंट अफेयर आपको मिल जाएगा। तो एम सी क्यूज़ फॉर्म में पूरा वीडियो आपके लिए होने वाला है। पूरे वीडियो को देखिएगा और जितने भी आपके ग्रुप्स हैं, जितने भी फ्रेंड हैं, उनको भी शेयर कर दीजिएगा। इसके अलावा आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि आपको वहां पर शार्प पाँच बजे पाँच पी एम आपको लाइव रहना है सैटरडे शाम को पाँच बजे, और महामैराथन क्लास को भर के आपको लाइक करना है, शेयर करना है, ताकि अधिक से अधिक स्टूडेंट तक ये क्लास आपकी पहुंच पाए। आइए शुरू करते हैं और आज के करंट अफेयर का सबसे पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल की पहली महिला महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया? तो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल की पहली महिला महानिदेशक हाल ही में नीना सिंह को नियुक्त किया गया है। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल मतलब सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स की यहां पर बात की गई है फ्रेंड्स। इसकी पहली महिला महानिदेशक हाल ही में नीना सिंह बनी है। देखिए फ्रेंड्स, नीना सिंह को शीलवर्धन सिंह के स्थान पर सी I S F का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया और ये इस पद पर आने वाली पहली महिला है। नीना सिंह राजस्थान कैडर की 1989 बैच की एक I P S अधिकारी है और इसके पहले इसी अर्धसैनिक बल में ये विशेष महानिदेशक के पद पर भी कार्य कर चुकी है। और अब नीना सिंह को केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल का नया महानिदेशक बनाया गया। अब देखिए, आपको नाम से समझ में आ जाएगा कि ये एक अर्धसैनिक बल है फ्रेंड्स, जिसका काम है जितने भी गवर्नमेंट उपक्रम हैं, जितने भी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन हैं, उद्योग हैं, उनकी रक्षा करना, उनकी सुरक्षा करना सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स का मुख्य कार्य है। इसकी स्थापना 10 मार्च 1969 में की गई थी और हेडक्वार्टर नई दिल्ली में स्थित है। नीना सिंह वर्तमान में सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स की नई महानिदेशक नियुक्त की गई।
देखिए फ्रेंड्स, अब आपके लिए Crazy GkTrick की ईयरली करंट अफेयर की बुक भी अवेलेबल है, जहां पर जनवरी से लेकर दिसंबर 2023 तक की सभी करंट अफेयर आपको अपडेटेड फॉर्म में मिलने वाले हैं। आपको पूरी बुक अपडेटेड फॉर्म में मिलेगी, अपडेटेड वर्जन में मिलेगी। इसके लिए आपको करना क्या है, तो आपको कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, आप सीधे वहां पर जाकर इस बुक को ऑर्डर कर सकते हैं। बुक की हार्ड कॉपी डायरेक्ट आपके घर भेज दी जाएगी। अधिक जानकारी के लिए आप नीचे दिए गए नंबरों पर भी कॉल कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए Crazy GkTrick के रूट एप्लीकेशन पर आप सभी के लिए मेगा टेस्ट सीरीज भी प्लान की गई है। चार आपको यहाँ पर फ्री टेस्ट मिलेंगे। सात जनवरी से ये टेस्ट शुरू होंगे फ्रेंड्स। चार टेस्ट है और हर टेस्ट में आपको सौ क्वेश्चन देखने को मिलने वाले हैं। शार्प फोर पी एम आपका वन शॉट टेस्ट शुरू होगा और चारों टेस्ट को मिलाकर सभी स्टूडेंट को रैंक दी जाएगी। जो टॉप हंड्रेड रैंकर होंगे फ्रेंड्स, उन्हें Crazy GkTrick की तरफ से स्पेशल गिफ्ट दिए जाएंगे, काफ़ी एक्साइटिंग गिफ्ट दिए जाएंगे। इस मेगा टेस्ट सीरीज के रिजल्ट का अनाउंसमेंट आपको 31 जनवरी को देखने को मिल जाएगा। तो बिना देर किए आप रूट एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिए, वहां पर आप मेगा टेस्ट सीरीज को इजीली ज्वाइन कर सकते हैं। चारों टेस्ट आपके लिए फ्री है। अगर आपको कोई भी डाउट है ईयरली करंट अफेयर बुक को लेकर या फिर मेगा टेस्ट सीरीज को लेकर, तो नीचे दिए गए नंबरों पर आप कॉल कर लीजिए, वहां पर आपके जितने भी डाउट है वो सभी सॉल्व हो जाएंगे। I hope update अच्छा लगा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइए। सेकेंड क्वेश्चन देखिए, वाई भारत मैटर्स नामक पुस्तक किसने लिखी है? वाई भारत मैटर्स नाम की पुस्तक एस जयशंकर के द्वारा लिखी गई। कौन है ये आप सभी जानते हैं, ये भारत के फॉरेन मिनिस्टर है फ्रेंड्स। हाल ही में इनके द्वारा वाई भारत मैटर्स नाम की पुस्तक लिखी गई है, जिसका विमोचन 2024 के शुरुआत में किया जाने वाला है। इस बुक में 2023 में भारत की क्या-क्या उपलब्धि रही, अलग-अलग सेक्टर में भारत ने किस प्रकार से काम किया, इसके बारे में बताया गया है। तो वाई भारत मैटर्स विदेश मंत्री एस जयशंकर की बुक है। इसके पहले the India way strategies for an uncertain world, ये भी एस जयशंकर के द्वारा लिखी गई पुस्तक है, जिसका कुछ समय पहले विमोचन किया था। अब वाई भारत मैटर्स, जिसका 2024 के शुरुआत में विमोचन किया जाएगा, ये भी एस जयशंकर के द्वारा लिखी गई। ओके, आगे आइए। वर्ल्ड रैपिड चेस चैंपियनशिप 2023 में भारत की किस महिला खिलाड़ी ने सिल्वर मेडल जीता? तो ये महिला खिलाड़ी है कोनेरू हम्पी, जिन्होंने हाल ही में वर्ल्ड रैपिड चेस चैंपियनशिप 2023, जिसका आयोजन उज्बेकिस्तान के समरकंद में किया गया है फ्रेंड्स, इस प्रतियोगिता में कोनेरू हम्पी ने देखिए चेस में सिल्वर मेडल जीता है। फाइनल मुकाबले में कोनेरू हम्पी ने रूस की अनास्तासिया को हराया और अनास्तासिया को हराकर वर्ल्ड रैपिड चेस चैंपियनशिप 2023 का सिल्वर मेडल इन्होंने अपने नाम किया।
इसके पहले देखिए इसी चैंपियनशिप में कोनेरू हम्पी 2019 में गोल्ड जीत चुकी है और 2012 में ब्रॉन्ज मेडल इन्होंने वर्ल्ड रैपिड चेस चैंपियनशिप में अपने नाम किया था। देखिए ये तो बात हो गई विमेंस कैटेगरी की। मेंस कैटेगरी में जो गोल्ड है वर्ल्ड रैपिड चेस चैंपियनशिप 2023 का, वो नॉर्वे के मैक्सन कॉल्सन ने अपने नाम किया। भारत की एक और चेस खिलाड़ी है जिनका नाम विदित गुजराती है। इन्होंने विमेंस कैटेगरी में चौथा स्थान हासिल किया है, लेकिन सिल्वर मेडल जीता है कोनेरू हम्पी ने। वाइब्रेट भद्रवा उत्सव का आयोजन किस राज्य में किया जा रहा है? तो वाइब्रेट भद्रवा उत्सव जम्मू कश्मीर राज्य में आयोजित किया जा रहा है। जम्मू कश्मीर में एक घाटी क्षेत्र है जिसे भद्रवाह घाटी के नाम से जाना जाता है। यहीं पर वाइब्रेट भद्रवाह उत्सव का आयोजन यहाँ पर पर्यटन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से किया जा रहा है। जम्मू कश्मीर में इस उत्सव का आयोजन वहाँ के पर्यटन निदेशालय के द्वारा किया जाता है हर साल। अब वाइब्रेट भद्रवा उत्सव के अलावा शिकारा महोत्सव, खीर भवानी मेला, भगवा महोत्सव, पहलगांव महोत्सव और बाहू मेला भी जम्मू कश्मीर राज्य के अन्य उत्सव और मेले हैं जो कि अलग अलग समय पर आयोजित किए जाते हैं। यहाँ पर हमारा क्वेश्चन वाइब्रेट भद्रवा उत्सव से है, तो कहाँ पर आयोजित किया जाता है हर साल? जम्मू कश्मीर राज्य में। नेक्स्ट देखिए, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स के नए महानिदेशक हाल ही में अनिश दयाल सिंह नियुक्त किए गए। आंसर सी करेक्ट हो जाएगा। अनिश दयाल सिंह के पहले सीआरपीएफ के महानिदेशक के पद पर सुजाय लाल थाउसेन थे। अब इनके कार्यकाल के खत्म होने के बाद अनिश दयाल सिंह को सीआरपीएफ का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया। अनिश दयाल सिंह की बात करें तो ये भारत में 1988 बैच के एक आईपीएस अधिकारी है, जो कि इससे पहले आईटीबीपी के महानिदेशक के रूप में भी काम कर चुके हैं। और अब अनिश दयाल सिंह को सीआरपीएफ का नया डायरेक्टर जनरल नियुक्त किया गया। यह तो हो गई देखिए सीआरपीएफ की बात। इसके अलावा हाल ही में जो अन्य अपॉइंटमेंट्स हुए हैं, अगर हम उनकी बात करें तो आईटीबीपी के कुछ समय पहले ही महानिदेशक राहुल रसगोत्रा को नियुक्त किया गया था। इनके पहले आईटीबीपी के महानिदेशक अनिश दयाल सिंह ही थे। इनके हटने के बाद राहुल रसगोत्रा को आईटीबीपी का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया। यहाँ पर हम सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स की बात करें तो ये भारत में केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों में सबसे बड़ा है, जिसकी स्थापना 1939 में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में स्थित है। अनिश दयाल सिंह वर्तमान में सीआरपीएफ के नए महानिदेशक नियुक्त किए गए। इसके बाद हाल ही में किस देश ने guided multi launch rocket system Fateh second का परीक्षण किया? तो ये देश हो जाता है पाकिस्तान। पाकिस्तान ने देखिए हाल ही में स्वदेश में विकसित guided multi launch rocket system Fateh second का सफल परीक्षण किया है। यह रॉकेट सिस्टम हवा में ही किसी अन्य रॉकेट सिस्टम को डिस्ट्रॉय करने के लिए बनाया गया है या पाकिस्तान के द्वारा विकसित किया गया है, जिसकी मारक क्षमता 400 किलोमीटर है।
कुछ समय पहले ही 2021 में पाकिस्तान में स्वदेश में निर्मित ही Fateh one guided multi launch rocket system का भी परीक्षण किया था, ये भी सफल रही थी। और अब इसके सेकेंड पार्ट का परीक्षण मतलब फतेह सेकेंड का परीक्षण हाल ही में पाकिस्तान के द्वारा किया गया। ये guided multi launch rocket system है फतेह सेकेंड के नाम से। मारक क्षमता 400 किलोमीटर है और इसका विकास पाकिस्तान के द्वारा किया गया। आगे आइए, हाल ही में उत्तर प्रदेश ने किन दो जिलों के बीच राज्य की पहली इंटर डिस्ट्रिक्ट हेलीकॉप्टर सर्विस शुरू की है? तो इंटर डिस्ट्रिक्ट हेलीकॉप्टर सर्विस को हाल ही में उत्तर प्रदेश ने आगरा और मथुरा के मध्य में शुरू किया है। उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ ने आगरा के बटेश्वर और मथुरा के गोवर्धन तक राज्य की पहली इंटर डिस्ट्रिक्ट हेलीकॉप्टर सर्विस की शुरुआत की। इस हेलीकॉप्टर सेवा का संचालन निजी सार्वजनिक भागीदारी पर आधारित है, मतलब पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पर आधारित है, जिसका संचालन उत्तराखंड की एक निजी कंपनी करने वाली है। राज्य में पर्यटन को बढ़ावा देना, पर्यटकों को सुविधाएं प्रदान करना, सुविधाओं में वृद्धि करना इस इंटर डिस्ट्रिक्ट हेलीकॉप्टर सर्विस का मुख्य उद्देश्य है, जिसे उत्तर प्रदेश सरकार ने आगरा से मथुरा के मध्य में शुरू किया। अगला क्वेश्चन, चर्चा में रही भारतमाला परियोजना किससे संबंधित है? आपने काफ़ी बार इस प्रोजेक्ट का नाम सुना होगा फ्रेंड्स, काफ़ी एक महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट है इंडियन गवर्नमेंट का, जो कि पूरे भारत में सड़कों की गुणवत्ता में सुधार से संबंधित है। आंसर ए करेक्ट हो जाएगा। अब सुर्खियों में क्यों आ गई इसकी बात करें तो देखिए, हाल ही में इंडियन गवर्नमेंट ने घोषणा की है कि राजमार्ग विकास परियोजना, जिसे भारतमाला के नाम से जाना जाता है, इसका पहला चरण जो कि 2022 तक पूरा हो जाना चाहिए था, अब इसकी अवधि को बढ़ाकर 2027-28 तक कर दिया गया है। 2022 तक इसका काम पूरा हो जाना चाहिए था, लेकिन अब इसकी समय सीमा को 6 साल बढ़ाकर 2027-28 तक का कर दिया गया है। भारतमाला के पहले फेज की शुरुआत, पहले चरण की शुरुआत 2017 में की गई थी। पहले चरण में 2022 तक 34,800 किलोमीटर के नेशनल हाईवे का विकास भारत में किया जाना था, लेकिन नवंबर 2023 तक इस परियोजना का केवल 42% काम ही पूरा हो सका। इसीलिए अब इसकी समय सीमा को 6 साल बढ़ाकर 2027-28 कर दिया गया। जैसा कि अभी मैंने आपको बताया, भारतमाला प्रोजेक्ट सेंट्रल गवर्नमेंट की एक महत्वाकांक्षी योजना है, जिसकी पूरी फंडिंग भी सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ही की जा रही है। पूरे भारत में सड़कों की गुणवत्ता में सुधार करना, नेशनल हाईवेज का निर्माण करना इस प्रोजेक्ट का मुख्य उद्देश्य है। 2017 में इसे शुरू किया गया था। 2022 प्रोजेक्ट के पहले चरण की डेडलाइन थी, लेकिन अब इसे 6 साल बढ़ाकर 2027-28 तक का कर दिया गया। किस राज्य में 2024 में कार्बी युवा महोत्सव का आयोजन किया जाएगा?
कार्बी युवा महोत्सव 2024 में नेक्स्ट ईयर असम राज्य में मनाया जाने वाला है। 17 जनवरी 2024 को असम राज्य के दीफू में कार्बी युवा महोत्सव का आयोजन किया जाएगा। अब ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाता है क्योंकि इस महोत्सव में असम राज्य में मुख्य अतिथि के तौर पर भारत के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को शामिल किया जाएगा। मतलब मुख्य अतिथि के रूप में द्रौपदी मुर्मू जो कि भारत की प्रेसिडेंट है, ये शामिल होने वाली है कार्बी युवा महोत्सव 2024 में। असम राज्य के पारंपरिक लोक नृत्य, लोक संगीत के माध्यम से पर्यटकों को बढ़ावा देना, पर्यटन को बढ़ावा देना, राज्य की संस्कृति को बढ़ावा देना कार्बी युवा महोत्सव का मुख्य उद्देश्य है। किस राज्य में आयोजित किया जाएगा 2024 में? तो असम राज्य में आयोजित किया जाएगा। कार्बी युवा महोत्सव के अलावा असम के अन्य फेस्टिवल की बात करें तो बिहू पर्व काफ़ी पूछा जाता है एग्जाम में, याद रखिएगा। करम पूजा, अंबुबाची महोत्सव, देहिंग पटकाई महोत्सव और माजुली महोत्सव, ये भी असम राज्य के अन्य फेस्टिवल या महोत्सव है जो काफ़ी धूमधाम से मनाए जाते हैं। असम की कैपिटल दिसपुर है, गुलाब चंद यहाँ के गवर्नर के पद पर हैं और हिमंत बिस्वा शर्मा वर्तमान में असम के सीएम के पद पर हैं। इजी था। इसके बाद आज के करंट अफेयर का सबसे लास्ट क्वेश्चन देखिए। हाल ही में अयोध्या अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? तो अयोध्या अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का नाम बदलकर हाल ही में महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कर दिया गया। आंसर भी करेक्ट हो जाएगा। उत्तर प्रदेश राज्य के अयोध्या में स्थित है यह इंटरनेशनल एयरपोर्ट। पहले अयोध्या अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के नाम से जाना जाता था, अब इसका नाम बदलकर महर्षि वाल्मीकि इंटरनेशनल एयरपोर्ट किया गया है। इस इंटरनेशनल एयरपोर्ट का इनॉग्रेशन आज ही के दिन मतलब 30 दिसंबर 2023 को भारत के पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा किया जाएगा। वैसे अयोध्या में क्योंकि राम मंदिर का इनॉग्रेशन है इसलिए काफ़ी सारे निर्माण कार्य किए जा रहे हैं, जिसके तहत अयोध्या जंक्शन रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर अयोध्या धाम जंक्शन किया गया था, अयोध्या धाम रेलवे स्टेशन किया गया था कुछ समय पहले ही। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, इसे भी याद रखिएगा। और अब अयोध्या इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नाम बदलकर महर्षि वाल्मीकि इंटरनेशनल एयरपोर्ट किया गया। क्लियर? तो यहाँ पर देखिए हमने 30 दिसंबर के सभी Current Affairs को डिटेल में समझा। अब आइए फैक्ट शीट को आगे बढ़ाते हैं। करंट अफेयर को वन लाइनर में हम फैक्ट शीट में डिस्कस कर रहे थे। अप्रैल मंथ में आते हैं हम, तो 27 अप्रैल 2023 को 200 टी ट्वेंटी विकेट लेने वाले सबसे युवा गेंदबाज शाहीन अफरीदी बने हैं, पाकिस्तान के खिलाड़ी हैं। 28 अप्रैल 2023 को ऑस्ट्रेलिया ने रतन टाटा को अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया। 28 अप्रैल 2023 को जारी सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार अमेरिका वैश्विक सैन्य व्यय में शीर्ष पर रहा। 28 अप्रैल 2023 को फिल्म फेयर अवार्ड 2023 में बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड आलिया भट्ट को दिया गया। 28 अप्रैल 2023 को आईआईटी कानपुर ने साइबर सुरक्षा कौशल कार्यक्रम की शुरुआत की।
28 अप्रैल 2023 को भारत और यूके के मध्य में संयुक्त सैन्य अभ्यास अजय वॉरियर के सेवेंथ एडिशन का आयोजन किया गया। इसके बाद 28 अप्रैल 2023 को माउंट अन्नपूर्णा पर चलने वाली पहली भारतीय अर्जुन वाजपेयी बने। फुटबॉल का प्रतिष्ठित हीरो सुपर कप 2023 का खिताब ओडिशा एफसी ने बेंगलुरु एफसी की टीम को हराकर अपने नाम किया। सभी वन लाइनर यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, नोट कर लीजिएगा। अब आ जाइए लास्ट डे के सेशन में जो करंट अफेयर हमने डिटेल में समझे थे, यहाँ पर उन्हें एक बार रिवाइज कर लेते हैं। अयोध्या रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर अयोध्या धाम रेलवे स्टेशन किया गया है। हाल ही में कैबिनेट ने भारत और इटली के साथ माइग्रेशन एंड मोबिलिटी समझौते को मंजूरी प्रदान की। कैप्टन विजयकांत का हाल ही में निधन हो गया, जो कि डीएमडीके पार्टी के संस्थापक थे। मंडला पूजा के लिए प्रसिद्ध सबरीमाला मंदिर केरल राज्य में स्थित है। त्रिपुरारी शरण को हाल ही में बिहार राज्य का मुख्य सूचना आयुक्त नियुक्त किया गया। खिलाड़ी पूजा ढाडा का संबंध कुश्ती से है। इसके बाद आइए भारतीय ओलंपिक संघ द्वारा भूपिंदर सिंह बाजवा की अध्यक्षता में कुश्ती महासंघ हेतु एडहॉक कमेटी का गठन किया गया। वर्ष 2023 में भारतीय राष्ट्र कांग्रेस के एक स्थापना दिवस मनाया गया। भारतीय राष्ट्र कांग्रेस की स्थापना ए ओ ह्यूम के द्वारा की गई थी। हाल ही में कर्नाटक राज्य ने नम्मा कार्गो लॉजिस्टिक सेवा की शुरुआत की। और लास्ट है, प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय महामारी तैयारी दिवस के रूप में 27 दिसंबर को मनाया जाता है। ये सभी करंट अफेयर लास्ट डे के सेशन में हमने डिटेल में समझे थे। अब आज के लिए आप सभी के लिए क्वेश्चन ऑफ द डे देख लीजिए। गांधी जी द्वारा कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता की गई थी और कौन से ईयर में की गई, ये भी बताइएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि इसका आंसर क्या है।
इसके अलावा दोस्तों, आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। अब आपके लिए Crazy GkTrick के सभी कोर्सेस वेबसाइट पर भी अवेलेबल है। ये सभी कोर्सेस आप सभी की रिक्वायरमेंट और लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न को ध्यान में रखकर डिजाइन किए गए हैं। यहाँ हम बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ साथ कॉम्प्रिहेंसिव लर्निंग पर फोकस करते हैं, तो एक बार ज़रूर वेबसाइट पर विजिट करें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कल फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट डे के करंट अफेयर में। तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।